हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल the AVZ academy में। प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं लाइफ लॉन्ग कंपनी का एक Digital Locker। अगर आप लोगों को एक अच्छे Digital Locker की तलाश थी और सोच रहे थे कि हम कौन सा Digital Locker परचेज़ करें, तो आप लोगों के लिए ये जो लाइफ लॉन्ग का Digital Locker है वो एक अच्छा विकल्प हो सकता है। यहाँ पर आप देख पाएंगे मैंने इसकी अनबॉक्सिंग कर ली है और लगभग इसे यूज़ करते हुए मुझे एक से डेढ़ महीना हो चुका है। और अब मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि ये जो लाइफ लॉन्ग का Digital Locker है ये आपको परचेज़ करना चाहिए या फिर नहीं। मैंने इसे अपने पासबुक, पैसे, पर्स, डॉक्यूमेंट्स इन सब की सेफ्टी के लिए परचेज़ किया था और मैं आप लोगों को बताता हूं कि मैंने इस एक महीने में कैसा अनुभव किया है और आप लोगों को मैं रिकमेंड करूं या फिर ना करूं, आपको परचेज़ करना चाहिए या फिर नहीं। तो आइए मैं आपको शुरू से बताता हूं। इसकी अनबॉक्सिंग मैंने कर ली है और अनबॉक्सिंग के अंदर आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा। एक आपको ये Digital Locker मिलने वाला है और उसके साथ इमरजेंसी की मिलेगी। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये इमरजेंसी की आपका जब हेल्प करेगा जब आप इसका पासवर्ड या तो भूल जाएं या फिर आपने जो पास, आ, पासवर्ड इसमें डाला है वो किसी कारणवश काम ना करे, इसकी बैटरी डाउन हो जाए, तो आप जो है इस आ, की की मदद से इसे ओपन कर सकते हैं। आइए मैं आप लोगों को बताता हूं कि इसको आपको यूज़ कैसे करना है। यहाँ आप देख पाएंगे इस जगह पर जहाँ लाइफ लॉन्ग लिखा हुआ है उसके ठीक ऊपर जो है एक, आ, हिडन ये दे रखा है। मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ यहाँ से। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर आपको ये की इंसर्ट करनी है और आराम से ये आप लोगों का ओपन हो जाएगा। लेकिन इसके पीछे भी ट्रिक दे रखी है। ये देखिए, इसको अगर आप ऐसे एंटी क्लॉकवाइज अगर ऐसे घुमाएंगे तो ये आपका ओपन फिलहाल नहीं होता है, क्योंकि इसको आपको ऐसे पकड़ के रखना है और दूसरा व्यक्ति इसको ओपन करेगा तभी ये आपका काम करेगा और तभी आपका खुलेगा। ठीक है, तो इस तरह की सेफ्टी है और हर कोई इसे ओपन नहीं कर पाएगा, अकेला व्यक्ति तो ठीक है। और जब आपका ये इसको यूज़ हो जाए तो आपको दोबारा से इसे लेना है और लगा देना है ताकि इसका कोई यूज़ ना कर सके। और ये बात आप लोगों को हर किसी को नहीं बतानी है, ठीक है। दूसरा, अगर आपको इस जगह से डायल पैड से अगर इसे ओपन करना हो तो कैसे करेंगे? सिंपली आपको प्रेस करना है अपना पासवर्ड।
ये देखिए ग्रीन ओके हो चुका है और अब ये देखिए ऑप, ये देखिए आराम से इसे ओपन कर सकते हैं। जो आपने पासवर्ड डाला है उसे आप कंफर्म ए या बी दोनों से कंफर्म कर सकते हैं, आपका ओपन हो जाए। आइए मैं आपको एक बार फिर से ओपन करके दिखाता हूं। आपको सिंपली पासवर्ड टाइप करना है। जब आप टाइप करेंगे तो देखेंगे बीप की आवाज़ आपको सुनाई देगी और बी बटन से मैंने ओके किया, यहाँ पर आप ग्रीन बटन देखेंगे ये ओके हो चुका है ओके का। और सिंपली इसको आप ये देखेंगे लॉक दोबारा से हो चुका है। आपको विद इन अ फाइव सेकेंड आपको ओपन करना है, ठीक है। और ये देखिए तो बहुत अच्छा फीचर है ये, ठीक है। ये ऑटो लॉक भी हो जाता है, ये देखिए। और यहाँ आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह इसके अंदर रख सकते हैं। ये देखिए जैसे पैसे हैं, अपना एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, ठीक है। तो ये सब आप इसमें रख सकते हैं। अपना ये देखिए सोने की रिंग है, चांदी का पेन है, और इस तरह से आप जो है जो भी आपके पर्सनल चीज़ें हैं आप इसे रख सकते हैं। और पासवर्ड सेट करने के लिए आपको यहाँ से ये देखिए इसको नीचे की तरफ प्रेस करना है और इसके नीचे जो है बैटरी दे रखी है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपको बैटरी लगाना है अपना, और ये एक रेड कलर का बटन दे रखा है। अगर आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो इसको आप लॉन्ग प्रेस करके रखें, दबा के रखें और आराम से फिर आप अपना पासवर्ड यहाँ से चेंज कर सकते हैं, या फिर आप इसे रीसेट कर सकते हैं अपने पासवर्ड को। ये रीसेट की यहाँ पर दे रखा है। आजकल चोरी का बहुत ज़्यादा क्रेज़ है, लोग दूसरों की मेहनत के पैसे जो हैं वो पार करने में थोड़ा सा भी समय नहीं लगाते हैं, और ऐसे में एक घर में digital locker का होना बहुत ज़रूरी है। और इसे आप जो है अपने वॉल वगैरह में फिट करवा सकते हैं। इसका भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए परमानेंट आप इसे सेट करवा सकते हैं। ये देखिए, और इसे सेट करवाने के लिए आपको इसकी तरफ से जो भी एसेसरीज वगैरह है वो आपको डब्बे के साथ मिलेगा, आपको कुछ भी मार्केट से परचेज नहीं करना है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, आप इसे वॉल में सेट करवा लें, ठीक है।
और इसका जो लॉक है आप यहाँ पर देख पाएंगे कितना ज़्यादा मजबूत है। स्टील का ये आपका लॉक दे रखा है, डिजिटल लॉक है और पूरी तीन साल की वारंटी के साथ आता है। दो साल तो आपको मिलते हैं इसके साथ कंपनी की तरफ से और एक साल जो है आप इसे एक्सटेंड करवा सकते हैं, ठीक है। और इस तरीके से आपका ये तीन साल के लिए प्रोटेक्टिव हो जाता है। दोबारा से इसको लगा देंगे यूं करके, ठीक है। और ये देखिए ये लॉक लग चुका है यहाँ पर, तो इसे दोबारा से ओपन कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आपका पासवर्ड कोई आपकी गैर मौजूदगी के अंदर, आपकी अनुपस्थिति के अंदर इसे प्रेस करता है, इसे खोलने की कोशिश करता है, तो ये आपका ओपन नहीं होगा। मैं एक बार गलत पासवर्ड आपको इसमें टाइप करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ओके कर दिया, ओपन नहीं हुआ। यहाँ पर दोबारा से देखिए, दोबारा नहीं हुआ। अब तीसरी बार, बार अगर कोई प्रेस करता है पासवर्ड तो ओके करेगा। 20 सेकंड के लिए ये स्टार्ट हो जाएगा, बजर इसका अलार्म स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए लगातार बजता रहेगा ये। तो प्यारे दोस्तों, टोटल अब आपको मैं बताऊं कि ये आपको परचेज़ करना चाहिए या फिर नहीं, तो मेरी तरफ से ये आपको परचेज़ ज़रूर करना चाहिए। और ये बहुत ही अच्छी कंपनी है लाइफ लॉन्ग, और इसका जो प्रोडक्ट है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसका जो लॉकर है वो भी digital locker है और बहुत अच्छा और मजबूत लॉकर है, तो आपको ये परचेज़ कर लेना चाहिए। चौड़ाई की बात करूं तो ये देखिए एक बित्ते का है, ज़्यादा आप इसमें आ, कुछ नहीं रख पाएंगे, केवल आप एटीएम, पर्स और पैसे वगैरह जो है वो आप रख सकते हैं, बड़ी चीज़ कुछ भी आप इसमें नहीं रख सकते। और एक बित्ते से कम की इसकी चौड़ाई है और लंबाई मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। तो आप जो है ये काफ़ी छोटा प्रोडक्ट है, लेकिन आप इसमें केवल पर्सनल चीज़ें, पैसे वगैरह ही रख सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और आप लोगों को ये फ्लिपकार्ट या अमेज़ॉन से पंद्रह सौ रुपये में मिल जाएगा। वैसे अगर आप इसे विदाउट ऑफर परचेज़ करेंगे तो ये आपको लगभग पैंतीस सौ रुपये तक का ये आपको फ्लिपकार्ट पे या फिर अमेज़ॉन पर दिखाएगा, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ऑफ़र में ही परचेज़ करें। ऑफ़र में अगर आप इसे परचेज़ करते हैं या फिर महीने की एक दो तारीख को जो कि फ्लिपकार्ट पे ऑफ़र वगैरह निकलता रहता है स्पेशल, तो उस पर आप जो है पंद्रह सौ से सत्रह सौ रुपये के बीच में आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। आप ऑफ़र चेक करते रहें, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो ओवरऑल ये आपका बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और इसे जो है अपने वॉल वगैरह में लगा के इसे अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों को अगर इससे रिलेटेड कुछ और जानकारी चाहिए तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएं, मैं आप लोगों के क्वेश्चन का जवाब ज़रूर दूंगा।